आपने देखा होगा कि पहले नेचुरल कैलेमिटीज होती थी, बहुत बाढ़ आ गई, भूकंप आ गया, कोई बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया, साइक्लोन आ गया, तो आमतौर पर फौज के लोग वहां पहुंचते थे और लोगों को भी लगता था भाई चलिए फौज के लोग आ गए हैं, अब इस मुसीबत में ऐसे निकलने के लिए हमको बहुत बड़ी मदद भी, एक बड़ा स्वाभाविक बन गया था। पिछले कुछ वर्षों में एसडीआरएफ और एनडीआरएफ के कारण हमारे पुलिस बल के ही जवान हैं, उन्होंने जो काम किया है और जिस प्रकार से टीवी की ध्यान भी उन्हीं लोगों पर, उनका एक स्पेशल यूनिफॉर्म बन गया है और पानी में भी दौड़ रहे हैं, मिट्टी में भी दौड़ रहे हैं, पत्थरों पर काम कर रहे हैं, बड़ी-बड़ी शिलाएं उठा रहे हैं, इसने एक नई पहचान बना दी है पुलिस विभाग की। मैं आप सबसे आग्रह करूंगा कि आप अपने इलाके में, अपने क्षेत्र में एसडीआरएफ और एनडीआरएफ के काम के लिए जितने ज्यादा टोलियां अपनी तैयार कर सकते हैं करनी चाहिए, आपके पुलिस बेड़े में भी और उस इलाके के लोगों में भी। अगर आप नेचुरल कैलेमिटीज में जनता की मदद करने में पुलिस बल की, क्योंकि ड्यूटी तो आपकी आ ही जाती है, लेकिन ये अगर महारत है तो बड़ी आसानी से इस ड्यूटी को आप संभाल सकते हैं और इन दिनों इसकी रिक्वायरमेंट बढ़ती चली जा रही है। और थ्रू एनडीआरएफ, थ्रू एसडीआरएफ आप पूरी पुलिस बेड़े की एक नई छवि, नई पहचान आज देश में बन रही है। हम गर्व के साथ आज देश कह रहा है कि देखिए भाई, इस संकट की घड़ी में पहुंच गए, इमारत गिर गई, लोग दबे थे, पहुंच गए, उन्होंने निकाला लोगों को। मैं चाहूंगा कि ऐसे अनेक ऐसे क्षेत्र हैं जिसमें आप लीडरशिप दे सकते हैं। आपने देखा होगा ट्रेनिंग का बहुत बड़ा महत्व होता है। हम ट्रेनिंग को कभी कम मत आंकें। ज्यादातर हमारे देश में सरकारी मुलाजिम के लिए ट्रेनिंग को पनिशमेंट माना जाता है। ट्रेनिंग यानी कोई निकम्मा अफसर होगा तो उसको ट्रेनिंग के काम में लगाया होगा, ऐसी इंप्रेशन बन जाती है। हमने ट्रेनिंग को इतना नीचे कर दिया है, वो हमारी सारी गुड गवर्नेंस की समस्याओं की जड़ में है और उसमें से हमको बाहर आना होगा।